पुणे में अश्विनी और अनीश के लिए इंसाफ की मांग हो रही है।
रूल्स और रेगुलेशंस फॉलो करना चाहिए और जो हमारे जैसे कि 18 साल के बच्चे के नीचे जो उनके सबके आईडी टेस्ट करना चाहिए ताकि ऐसी गलती आगे नहीं हो।
दुखद घटना हुई है पुणे में, तो इसका समर्थन कोई भी ना करे। मतलब जो आप देख सकते हो पुलिस स्टेशन में एक आरोपी को पिज्जा बर्गर खिलाया जा रहा है, उससे दुखद क्या हो सकता है।
कोई अच्छा सा कानून बना के लोगों पे थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन डाल के ऐसी कुछ चीज करनी चाहिए जिससे लोगों को कानून का थोड़ा सा डर भी बना रहे। अभी जिस तरीके से ये कानून इनके लिए इस्तेमाल हो रहा है उसमें कोई मतलब लोगों को लग रहा है कि कुछ भी करो, इससे निकलना बहुत ही आसान बात।
पुणे हादसे पर सियासत भी तेज है। विपक्ष ने मोर्चा खोल रखा है। शरद पवार गुट के कार्यकर्ताओं ने कलेक्टर ऑफिस के बाहर विरोध प्रदर्शन किया, तो वहीं पुणे से कांग्रेस के उम्मीदवार रविंद्र धांगेकर ने पुलिस कमिश्नर के ऑफिस के बाहर प्रदर्शन किया।
नहीं, ये तो बात सही है कि दो दो FIR कभी होता नहीं है। इसके वजह से गृह मंत्री आने के बाद दूसरा FIR हो गया। पुलिस की इज्जत बचाने के लिए आए थे गृह मंत्री, लेकिन गृह मंत्री ने जो पहला FIR जिसने फाड़ा उसके ऊपर केस चार्ज होना चाहिए था, वो हो गया नहीं। वो पुलिस को बचाने के इधर आए थे।
गए 6 दिनों से पुणे महाराष्ट्र में, देश में और विदेशों में बदनाम हो रहा है। उसका कारण है विशाल अग्रवाल जी के बेटे, उन्होंने किया हुआ एक्सीडेंट। उसके बाद जिन जिन राजनीति करने वाले नेताओं ने विशाल अग्रवाल और उनके फैमिली को मदद की, उस वजह से आज पुणे बदनाम हो रहा है। इसीलिए आज हम लोग पुणे के डीएम यानी पुणे के कलेक्टर साहब को मिलने आए हैं। उनको ये निवेदन देने आए हैं कि राज्य सरकार में बैठे जो एकनाथ जी शिंदे, अजीत दादा पवार, देवेंद्र जी फडणवीस है, उनको हमारे ये पुणे वालों का मैसेज दीजिए कि पुणे जो बदनाम हो रहा है वो पुणे की बदनामी रोकिए।
पुणे पुलिस पर लगातार लापरवाही के आरोप लग रहे हैं। वहीं पुलिस अपनी गलतियों को सुधारने की पूरी कोशिश कर रही है। यरवडा पुलिस स्टेशन के एक इंस्पेक्टर और एक असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर को सस्पेंड कर दिया गया है। दोनों अधिकारी घटना की जगह पर पहुंचे थे, लेकिन घटना की जानकारी कंट्रोल रूम को नहीं दी थी, जिसकी वजह से आला अधिकारियों को घटना की सूचना नहीं मिल पाई थी।
इंटरनल इंक्वायरी में कुछ लैप्सेस लोकल पुलिस स्टेशन के अधिकारी के बारे में आई है, उनके विरुद्ध जल्दी से जल्दी सख्त कार्रवाई की जाएगी।
पुणे पुलिस पर सवाल नाबालिग आरोपी के ब्लड सैंपल में देरी को लेकर भी है। हादसा रात के करीब 2:30 बजे हुआ था और ब्लड सैंपल लिए गए सुबह के करीब 11 बजे। नाबालिग आरोपी के पिता विशाल अग्रवाल पर सबूतों से छेड़छाड़ का भी आरोप है। मामला ड्राइवर गंगाराम का है, जिसने बार बार पुलिस को कहा कि गाड़ी नाबालिग आरोपी नहीं वो चला रहा था। पुलिस ने जांच की तो सच्चाई सामने आई।
पुलिस ने बारीकी से जब इन्वेस्टिगेशन की और गंगाराम से बार बार पूछताछ की, तब जाके गंगाराम ने बताया कि ACCIDENT के कुछ ही देर बाद उससे उसके मालिक विशाल अग्रवाल, जो कि माइनर आरोपी के पिता हैं, उनका और विशाल अग्रवाल की पत्नी का फोन आया। उससे उन्होंने फोन पर कहा, गंगाराम ACCIDENT के वक्त गाड़ी आप चला रहे थे। तो गंगाराम ने कहा, नहीं नहीं, बाबा गाड़ी चला रहे थे। फिर विशाल अग्रवाल ने कहा कि गाड़ी गंगाराम आप ही चला रहे थे। गंगाराम ने फिर से कहा कि नहीं, गाड़ी बाबा चला रहे थे, मैं बगल में बैठा हुआ था। विशाल अग्रवाल ने फिर कहा, बहुत पैसे मिलेंगे, बख्शीश मिलेगा, गाड़ी आप चला रहे थे और ये जाकर पुलिस स्टेशन में बोलना है। गंगाराम ने वही किया। पुलिस स्टेशन में जाकर इकबाले जुर्म दिया कि गाड़ी ACCIDENT के वक्त वही चला रहा था। पुलिस इस मामले में सेक्शन 201 डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस के तहत अब विशाल अग्रवाल पर एक और सेक्शन लगाने जा रही है।
इसमें हमने बताया कि इस प्रकार की कुछ अटेम्प्ट घटना होने के कुछ घंटों में करने का प्रयत्न किया गया था कि इसमें ड्राइवर, ये एडल्ट ड्राइवर ये गाड़ी चला रहा था और ये आरोपी ये गाड़ी नहीं चला रहा था। इस तरह की बात सामने आ रही है। इसकी हम पूरी तरीके से तहकीकात करके जो भी इस प्रकार का प्रयत्न किया उसके विरुद्ध 201 IPC evidence destruction के तहत कार्रवाई की जाएगी।
पुलिस की जांच फुल स्पीड में है। फॉरेंसिक टीम ने पोर्शे कार की जांच की है और कई सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश कर रही है। इस बीच कोर्ट ने विशाल अग्रवाल समेत सभी 6 आरोपियों को जेल भेज दिया है।
6 तारीख तक उनको जेसी में रखा जाए। 7 तारीख।
पुलिस की जांच के बीच पुणे में बार और पब के खिलाफ कार्रवाई जारी है और उनके लाइसेंस कैंसिल किए जा रहे हैं।
ये देखिए, कल्याणी नगर का जो इंसिडेंस हुआ है उसके बाद में या उसके पहले भी एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से 100 से ऊपर कार्रवाई ये लास्ट 1 से 1.5 महीना में ली गई थी और उसके बाद में भी अभी हमने 50 to 60 के ऊपर कार्रवाई की गई है और ऑलमोस्ट 40 लाइसेंस जो है FL3 licence, जो हम उसको FL3 licence बोलते हैं, जो कि परमिट रूम एरिया है, तो वो हमने अभी तक बंद किए गए हैं, उनके व्यवहार बंद कर दिए गए।
पब और बार पर आबकारी विभाग के एक्शन को लेकर यहां काम करने वालों में जबरदस्त नाराजगी है और अब उन्होंने सड़क पर मोर्चा खोल दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime Tak.